नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। दोस्तों Edu Teria की तरफ से यहाँ पे देखिए नया प्रैक्टिस सेट आ गया है Bihar Police का। तो दोस्तों आज हम इसको शुरू शुरू करने वाले हैं और यह आपका दोस्तों आप सब लोग देख पा रहे हैं यह आपका न्यू प्रैक्टिस सेट है जो कि आपके Bihar Police के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो उम्मीद करेंगे कि आप इसको पूरा देखेंगे। अगर हम इस बुक की बात करेंगे तो इसमें आपका दस प्रैक्टिस सेट है और ये आपका वॉल्यूम वन प्रैक्टिस सेट है। अगर आप सब लोग चाहें तो ये किताब जो है मार्केट से खरीद के अपना सेट लगा सकते हैं। देखिए दोस्तों आज हम जो देखने वाले हैं इसका सेट नंबर वन देखेंगे जो कि हमारा प्रश्न पत्र नंबर वन है। पूरा हम डिस्कशन के साथ देखने का प्रयास करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, एक एक क्वेश्चन को हम पूरा देखेंगे, ठीक है। देखिए पहला हमारा प्रश्न दोस्तों बोला है कि ए रमेश, ए रमेश यहाँ आओ, इस वाक्य में कौन सा कारक है? ए रमेश यहाँ पर आओ, इस वाक्य में कौन सा कारक है? तो आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा संबोधन। दोस्तों संबोधन जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि तू डाल डाल में पात पात का अर्थ क्या है? देखिए इसका आंसर हमारा हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, चालाकी का जवाब चालाकी से देना। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे दूसरे का डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि अप, अपना उल्लू सीधा करना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? देखिए आपको पता है Bihar Police में क्या है कि हिंदी, इंग्लिश, मैथ ये सब आपको क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। तो इसका आंसर देखिए हो जाएगा दोस्तों अपना ऑप्शन नंबर जो है तीसरे का सी हो जाएगा, अपना काम निकालना। अपना उल्लू सीधा करने का मतलब होता है कि अपना काम निकालना, ऑप्शन नंबर सी। संस्कृत के अकारांत शब्द होते हैं, संस्कृत के अकारांत शब्द होते हैं, तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए स्त्रीलिंग, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है निम्नलिखित में से एक वाक्य में क्रिया आ, क्रिया भक्षण करने के अर्थ में प्रयुक्त हुई है, यह वाक्य पूछ रहा है। आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, वह आम खाता है, वह आम खाता है। चिड़िया का बहुवचन होगा, चिड़िया का बहुवचन होगा तो चिड़िया होगा दोस्तों, चिड़िया। ऑप्शन नंबर जो है हमारा सिक्स का जो है ए सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है कि दही शब्द है कौन सा है, यानी पुल्लिंग है, आ, स्त्रीलिंग है, तो ये आप सभी को ऑप्शन दिया गया है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर हमारा जो है दही दोस्तों, ये आपका पुल्लिंग यानी ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। गीता हाथ से मारती है, इस वाक्य में कौन सा कारक है? गीता हाथ से मारती है, इस वाक्य में कौन सा कारक है? तो इसका सही आंसर हमारा क्वेश्चन नंबर एट का हो जाएगा करण, ऑप्शन नंबर हमारा दोस्तों यहाँ पे डी सही हो जाएगा। कौन से कथन या फिर शब्द कमल के सभी पर्यायवाची हैं?
कमल के सभी पर्यायवाची हैं। तो दोस्तों इसका आंसर हमारा हो जाएगा Saroj Pankaj Arvind, Saroj Pankaj Arvind, option number D. दाल का बहुवचन शब्द क्या है? दाल का बहुवचन शब्द क्या है दोस्तों? तो ये आपका हो जाएगा दालें, ऑप्शन नंबर जो है हमारा यहाँ पे टेन का एक करे, दाल दालें हो जाएगा। अब देखिए इसमें हमारा इंग्लिश का भी क्वेश्चन दिया गया है, तो चलिए इसको भी हम देख लेते हैं। Due to the rainfall this year they had to dash water supply. तो इसका आंसर हमारा दोस्तों अलेवन का हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, याद रखेंगे। आगे की find the wrongly spelt word, spelt word बोल रहा है, तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, गैटे, ठीक है, गैटे हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है कि an instrument for viewing object at a distance, answer क्या होगा दोस्तों? देखिए इसका सही आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, टेलीस्कोप हो जाएगा, ठीक है। Story told to illustrate a moral और स्पिरिचुअल ट्रूथ, आंसर हमारा हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, पोरेबल हो जाएगा, आप इसको याद रखेंगे, ठीक है। आगे हमारा प्रश्न है कि my father stand every every nerve to enable me to enable me to get settle in life, settle in life. तो इसका उत्तर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, worked very hard, worked very hard, option number B हो जाएगा। Choose the one which choose the one which express the right meaning of the given word, जो कि वेरेसिटी पूछ रहा है, बताइए इसका आंसर क्या होगा। तो देखिए इसका आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ट्रूथ, याद रखेंगे। The the opposite meaning of the implicate is, answer दोस्तों हमारा हो जाएगा सत्रह का ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे सी हो जाएगा, याद रखेंगे, एक जनरेटर हो जाएगा, एक जनरेट हो जाएगा, ठीक है। Choose the correct, choose the correct option to fill in the blank. Saint Ravidas, Saint Ravidas was a dash by profession. इसका आंसर हमारा देखिए अठारह का हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है, याद रखिए कॉबलर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। इसमें देखिए ये भी आपका फिल इन द मतलब फिल जो आ, क्या बोलते हैं कि आ, खाली जगह जो है आपको भर के बताना है, ठीक है। इसमें पूछ रहा है कि neither the boy nor the teacher dash presents जो भी है, तो इसका आंसर देखिए हमारा हो जाएगा इज, यानी ऑप्शन नंबर हमारा ए सही हो जाएगा।
आगे हमारा प्रश्न है दोस्तों, बोला है कि choose the choose the option that is closed in meaning to the given word protest. इसका आंसर हमारा हो जाएगा ट्वेंटी का दोस्तों ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे डी हो जाएगा, टू ऑब्जेक्ट। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे डी राइट हो जाएगा। दोस्तों उससे पहले आप सभी को बता दें जो कि टेलीग्राम पे Bihar Police के लिए जो है ग्रुप बना दिया गया है और ये सब जो भी आपको मैं सेट करवा रहा हूँ पूरा डिस्कशन के साथ। देखिए पहले आप सब लोगों से आप सब लोगों को बता दे रहा हूँ, Bihar Police के लिए पहले आप पीडीएफ से सेट लगाइए, अच्छे से सेट लगाइए, डिस्कशन देखिए, उसके बाद जब आप वीडियो देखेंगे तो बहुत सारा क्वेश्चन जो है आपको याद हो जाएगा। ज्ञान बिंदु का सेट जो है आपका चल रहा है, प्लस प्लेटफार्म का भी चल रहा है, दिन भर में दो सेट चल रहा है। ये रहा व्हाट्सअप नंबर सतासी छप्पन चौवन पैंसठ तैंतीस। आप इस पर जो है Bihar Police लिख करके मैसेज कर दीजिए, आपको जानकारी जो है मिल जाएगा। ठीक है, करना ना भूलिएगा क्योंकि वहाँ पे सब लोग ज्वाइन हो रहे हैं तो आप भी ज्वाइन होकर अपना सेट लगाइए। 21 नंबर बोला है कि रक्त समूह ओ वाला व्यक्ति किस रक्त समूह के व्यक्तियों से रक्त जो है ले सकता है। देखिए इसका सही आंसर हमारा दोस्तों हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, केवल ओ। आंसर हमारा यहाँ पे डी सही हो जाएगा। रक्त समूह बी प्लाज्मा में एंटी एंटी ए एंटीबॉडी के साथ बी एंटीजन होता है। पानी की स्थायी कठोरता को दूर करने के लिए कौन सी विधि का प्रयोग जो है नहीं किया जा सकता है? आंसर देखिए हमारा हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए उबालना। उबालना आपका नहीं एक तरीके से प्रयोग जो है किया जा सकता है। बाकी सोडियम कार्बोनेट मिलाना सही है, आसवन सही है, कास्टिक सोडा मिलाना, ये सब हमारा सही दिया गया है। आगे की प्रिज्म में प्रकाश के विभिन्न रंगों के बिखराव को क्या कहा जाता है? बिखराव को क्या कहते हैं? तो प्रकाश का विक्षेपण कहते हैं। प्रकाश का विक्षेपण ऑप्शन नंबर हमारा सी हो जाएगा। आवर्त सारणी में कौन सा पहला तत्व है? आवर्त सारणी में इनमें से हमारा कौन सा पहला तत्व है? तो ये आपका हो जाएगा हाइड्रोजन। नोट कीजिएगा, हाइड्रोजन जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे प्रश्न है कि घरेलू प्रशीतित्र यानी रेफ्रिजरेटर में सामान्यतः कौन सा प्रशीतक प्रयोग में लाते हैं? तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा फ्रेयान। नोट कीजिएगा दोस्तों, फ्रेयान इसका आंसर हो जाएगा। सिरका किसका जलीय विलयन है? सिरका जो है ये किसका जलीय विलयन है? तो एसिटिक अम्ल का। नोट कीजिएगा, एसिटिक अम्ल ऑप्शन नंबर हमारा सी हो जाएगा। समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब होता है। समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब होता है, तो इसका आंसर हमारा क्या हो जाएगा? देखिए इसका आंसर हमारा हो जाएगा आभासी प्रतिबिंब। आभासी प्रतिबिंब ऑप्शन नंबर ए। किसी पदार्थ का सबसे छोटा कण जो स्वतंत्र अवस्था में रह सकता है वह क्या कहलाता है?
तो यह आपका दोस्तों अणु कहलाता है। ऑप्शन नंबर हमारा जो है बी सही हो जाएगा। खाद्य पदार्थों के प्रशिक्षण हेतु निम्नलिखित में से कौन सा प्रयोग होता, प्रयुक्त होता है? कौन सा इसमें दोस्तों प्रयुक्त होता है? तो बेंजोइक अम्ल, नोट कीजिएगा बेंजोइक अम्ल, ऑप्शन नंबर सी। सापेक्ष आर्द्रता मापी जाती है। सापेक्ष आर्द्रता जो है ये किससे मापा जाता है? तो हाइग्रोमीटर से, नोट कीजिएगा हाइग्रोमीटर। एक हमारा होता है दोस्तों हाइड्रोमीटर, यह आपका जल का घनत्व हो जाएगा। एक हमारा होता है लैक्टोमीटर, जो कि दूध का घनत्व इसे मापते हैं। एक हमारा दिया गया है जो कि पेंटेसियो, पेंटेसियोमीटर जो है ये आपका विद्युत परिपथ अथवा सेल का विभव मापने में जो है इसका प्रयोग किया जाता है। आगे है कि रेडियो तरंगों के संचरण के लिए प्रयुक्त वायुमंडल का स्तर है। आंसर देखिए हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी आयन मंडल। नोट कीजिएगा आयन मंडल जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Twenty two, sorry, thirty two number बोला है कि भोपाल में गैस त्रासदी किस गैस के कारण जो है घटी थी? देखिए इसका सही उत्तर हमारा दोस्तों हो जाएगा मिथाइल आइसोसाइनाइड हो जाएगा। ऑप्शन नंबर हमारा जो है यहाँ पे सी सही उत्तर हो जाएगा। आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। छोटी माता यानी चिकन पॉक्स पैदा की जाती है आ, किसके द्वारा दोस्तों, यानी कौन से वायरस के द्वारा? तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा वेरियोला विषाणु यानी वेरियोला वायरस के द्वारा। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे बी सही हो जाएगा। टीकाकरण द्वारा निम्नलिखित में से किसको नियंत्रित जो है नहीं किया जा सकता है? आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी मधुमेह। मधुमेह दोस्तों एक तरीके से टीकाकरण से संबंधित नहीं है, बाकी चेचक सही है, पोलियो सही है, काली खांसी भी हमारा एक तरीके से संबंधित है। आगे है कि मिनीमाटा रोग किसके द्वारा जो है पानी के प्रदूषण से फैलता है? मिनीमाटा रोग। तो दोस्तों इसका आंसर क्या होगा? देखिए इसका आंसर हमारा हो जाएगा पारद। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे सी जो है सही हो जाएगा। दांत और हड्डियां किससे मजबूती और दृढ़ता जो है प्रदान करते हैं या फिर प्राप्त करते हैं? बताइए इसका आंसर हमारा क्या होगा? देखिए इसका सही आंसर हमारा दोस्तों यहाँ पे कैल्शियम जो दिया गया है यही हमारा हो जाएगा कैल्शियम, नोट कीजिएगा। आगे के लॉर्ड माउंटबेटन ने किसे वन मैन बाउंड्री फोर्स कहकर संबोधित जो है किया है? तो ये कहा गया है दोस्तों महात्मा गांधी को। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे 37 का सी सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा जैवमंडल आगार राज्य सही सुमिलित नहीं, यानी कौन इसमें हमारा गलत है? देखिए देहांग दिबांग जो है उत्तराखंड, यही हमारा दोस्तों गलत हो जाएगा। यह आपको अरुणाचल प्रदेश में सियांग और दिबांग घाटी के हिस्से में स्थित है। बाकी कंचनजंगा जो है सिक्किम सही है, कोल्ड डेजर्ट जो है हमारा हिमाचल प्रदेश सही है, और शेषाचलम जो है ये दोस्तों आपको आंध्र प्रदेश सही दिया गया है। आगे प्रश्न है, निम्नलिखित नाभिकीय संयंत्रों को उनके स्थान पर सही सुमिलित कीजिए और नीचे दिए गए कोट में उसका उत्तर आपको बताना है। तो चलिए इसको मिला लेते हैं। देखिए परमाणु केंद्र की बात करें, एक सेकेंड, यहाँ पे परमाणु केंद्र दिया गया है और एक तरफ हमारा यहाँ पे राज्य दिया गया है, ठीक है, राज्य है और परमाणु केंद्र। कलपक्कम आप सभी को पता ही होगा दोस्तों, ये आपका तमिलनाडु हो जाएगा। नरोरा आपका हो जाएगा उत्तर प्रदेश, तारापुर आपका हो जाएगा महाराष्ट्र और काकरापारा जो है ये आपका हो जाएगा गुजरात, ठीक है। ऑप्शन आप अपने हिसाब से अरेंज कर लीजिएगा। भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति कौन करता है? देखिए भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति की बात करेंगे तो ये राष्ट्रपति करता है दोस्तों। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे बी सही हो जाएगा। ध्यानचंद्र किस खेल से संबंधित खिलाड़ी रहे हैं? तो, तो सभी को पता ही होगा। ध्यानचंद्र की बात करते हैं जो कि हॉकी का जादूगर इनको कहा जाता है, हॉकी। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे बी हो जाएगा। शेर शाह के बचपन का नाम क्या था? देखिए शेर शाह का बचपन का नाम आप सभी लोग अच्छे से याद रखेंगे, फरीद था। क्या था दोस्तों? फरीद। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट हम अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों। अगला हमारा प्रश्न है 43 नंबर कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना जो है कब हुआ था? देखिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की बात करते हैं तो 1885 में, ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे सी सही हो जाएगा। और ये आपका 28 दिसंबर को हुआ था, जो कि एलन ऑक्टेवियन ह्यूम यानी ए ओ ह्यूम के द्वारा यह किया गया था। और गोकुल दास तेजपाल संस्कृत कॉलेज जो कि आपका एक भवन में स्थित है और जो इसकी अध्यक्षता है व्योम केस बनर्जी यानी व्योम व्योम बीसी बनर्जी आप बोल सकते हैं, बीसी बनर्जी। तो इसमें करीबन बहत्तर सदस्यों ने इसमें भाग लिया था, ठीक है। आगे के व्यापगत का सिद्धांत से कौन संबंधित है? तो ये तो आपको पता ही होगा दोस्तों, जो कि सही आंसर आपने कर दिया होगा लॉर्ड डलहौजी। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे डी हो जाएगा। सतरिया जो है किस राज्य की शास्त्रीय नृत्य शैली है? सतरिया, तो इसका आंसर देखिए हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी असम जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए सूची एक और सूची दो को मिलान करके बताना है, वैधानिक प्रावधान और स्रोत दिया गया है। चलिए इसको हम अच्छे से मिला लेते हैं। मौलिक अधिकार की बात करते हैं तो ये आपका हो जाएगा अमेरिका का अधिकार पत्र हो जाएगा। राज्य के नीति निर्देशक तत्व की बात करेंगे तो इसका आंसर हमारा क्या हो जाएगा दोस्तों, ये आपका हो जाएगा आयरिश संविधान। संसदीय सरकार की बात करेंगे, संसदीय सरकार की बात करेंगे तो ये आपका हो जाएगा ब्रिटिश संविधान। केंद्र राज्य संबंध की बात करें तो कनाडा का संविधान, ठीक है। चलिए आगे प्रश्न है कि प्रथम ओलंपिक खेल कहाँ हुए थे? देखिए प्रथम ओलंपिक खेल की बात करते हैं तो ये आपका यूनान में हुआ था, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। भारतीय संविधान में स्वतंत्रता का अधिकार से संबंधित आर्टिकल की संख्या पूछ रहा है। देखिए आर्टिकल की संख्या की बात करेंगे तो दोस्तों हमारा हो जाएगा 19, ऑप्शन नंबर हमारा डी सही हो जाएगा। जेलेपला दर्रा जो है कहाँ पर स्थित है?
देखिए जेलेपला दर्रा की बात करेंगे तो दोस्तों ये आपको सिक्किम में देखने को मिलता है। आंसर हमारा यहाँ पे ए सही उत्तर हो जाएगा। जेलेपला दर्रा एवं नाथुला दर्रा ये सब हमारा जो है सिक्किम में है। प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? प्रायद्वीपीय भारत की जो सबसे लंबी नदी है दोस्तों ये आपका हो जाएगा गोदावरी। कौन हो जाएगा दोस्तों? Godavari, option number B. Colima ज्वालामुखी स्थित है। देखिए कोलिमा ज्वालामुखी दोस्तों ये आपको मैक्सिको में देखने को मिलता है। ऑप्शन नंबर हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा? आ, ए हो जाएगा मैक्सिको। अर्जेंटीना में अगर देखा जाए दोस्तों तो हमारा हो जाएगा अर्जेंटीना में क्या होगा बताइएगा कमेंट करके आप सभी लोग, ठीक है, भूलिएगा नहीं। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है दोस्तों, बोला कि स्वत स्वत्व यानी गुणधर्म की न्यासिता का सिद्धांत किसने दिया है? आंसर क्या होगा? देखिए इसका आंसर हमारा हो जाएगा महात्मा गांधी। ऑप्शन नंबर हमारे यहाँ पे बावन का सी जो है सही उत्तर हो जाएगा। जापान की करेंसी क्या है? देखिए जापान की करेंसी आप सभी को याद ही होगा, येन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा? ए सही आंसर हो जाएगा। और इसका राजधानी क्या है? टोक्यो है। हड़प्पा सभ्यता के किस स्थल से उन्नत जल प्रबंधन व्यवस्था का साक्ष्य जो है प्राप्त होता है? आंसर हमारा हो जाएगा धौलावीरा। ऑप्शन नंबर दोस्तों हमारे यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी कैग अपनी लेखा प्रशिक्षण रिपोर्ट जो है निम्न में से किसे सौंपता है? दोस्तों ये जो आपका रिपोर्ट है ये किसे सौंपता है? तो ये आपको राष्ट्रपति को सौंपता है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। भारतीय उपमहाद्वीप भारतीय उपमहाद्वीप के अंतर्गत कुल कितने देश आते हैं? तो कुल कितने देश आते हैं? तो करीबन सात आते हैं। ऑप्शन नंबर हमारा जो है आ, क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। सात देश का नाम याद रखेंगे, भारत, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका और मालदीव। ठीक है। बिस्मिल्लाह खां का संबंध किस वाद्य यंत्र से था? देखिए बिस्मिल्लाह खां जो है दोस्तों ये आपका हो जाएगा सहनाई, ऑप्शन नंबर डी। आगे के तुर्कान ए चिहलगानी का विनाश किस शासक ने किया था? तुर्कान ए चिहलगानी का जो विनाश है कौन से शासक के द्वारा ये किया गया है? तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा बलबन। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे बी सही हो जाएगा। संविधान के अनुसार कार्यपालिका का अध्यक्ष कौन है? आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी राष्ट्रपति दोस्तों यहाँ पे आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस राज्य में सम्मान नागरिक यानी समान नागरिक संहिता जो है लागू है? तो आंसर हमारा देखिए हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा गोवा, अनुच्छेद चौवालीस, ठीक है, याद रखेंगे। नेक्स्ट है केंद्रीय केंद्रीय कॉफी अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? देखिए केंद्रीय कॉफी अनुसंधान केंद्र की बात करेंगे तो ये आपका हो जाएगा चिकमंगलूर हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे सी राइट हो जाएगा। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना किस वर्ष में हुआ था?
तो ये कौन से वर्ष में हुआ था? तो ये आपका वर्ष 1928 में हुआ था, वर्ष 1928 में। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे सी सही हो जाएगा। महाजन समिति, महाजन समिति का संबंध किस उद्योग से संबंधित है? ये कौन से उद्योग से संबंधित है? तो दोस्तों ये आपका हो जाएगा चीनी उद्योग से, ऑप्शन नंबर सी। किस अनुच्छेद के तहत सारे देश में समान नागरिक व्यवस्था लागू किए जाने का प्रावधान है? आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा अनुच्छेद 44। अनुच्छेद 44 हो जाएगा, आप इसको अच्छे से याद रखेंगे, भूलेंगे नहीं, ठीक है, इंपॉर्टेंट है आप सभी लोग के लिए। नेक्स्ट हमारा है, आगे देखेंगे दोस्तों ईवीएम का पहला प्रयोग जो है कब हुआ था? देखिए जो ईवीएम का पहला प्रयोग हुआ था दोस्तों ये आपका वर्ष 1999 में हुआ था। और इसका एक तरीके से देखा जाए तो इलेक्ट्रिक यानी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन हो जाएगा, ठीक है, तो आप इसको अच्छे से याद रखेंगे, भूलेंगे नहीं। नेक्स्ट है कि चीन का राष्ट्रपिता किसे कहा जाता है? देखिए चीन का राष्ट्रपिता दोस्तों हम किसे कहते हैं? तो ये हम कहते हैं सनायात, सनायात सेन को कहते हैं, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। खेल कूद में उत्कृष्टता के लिए कौन सा पुरस्कार जो है दिया जाता है? आंसर क्या होगा? देखिए इसका आंसर हमारा हो जाएगा खेल कूद, जो कि अर्जुन पुरस्कार हो जाएगा। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे बी राइट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा जलडमरू मध्य काला सागर और जो कि मरमरा सागर को जोड़ता है? मरमरा सागर को जोड़ता है, तो यह आपका हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, बास्पोरस जलडमरू मध्य हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा, ठीक है, याद रखेंगे। आगे प्रश्न है कि सूर्य की सतह का तापमान लगभग पूछ रहा है। सूर्य की सतह का तापमान लगभग में देखा जाए तो 6000 डिग्री सेल्सियस आपका हो जाएगा, ठीक है। दक्षिणी गोलार्ध का सबसे बड़ा दिन आपका होता है, आंसर क्या होगा 70 का 22 दिसंबर को। दोस्तों 22 दिसंबर को ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है कि विश्व मौसम विज्ञान संगठन की पहली महिला महासचिव जो है किसे नियुक्त किया गया है? तो ये किसे नियुक्त किया गया है? तो सेलेस्टे सोलो को, सेलेस्टे सोलो, ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे सी डी सही हो जाएगा, ठीक है। आगे है कि ओमान में आयोजित पुरुष जूनियर एशिया कप 2023 का खिताब भारतीय जूनियर पुरुष हॉकी टीम ने किस देश को हरा करके जीत लिया है? तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा पाकिस्तान। ऑप्शन नंबर हमारा जो है क्या हो जाएगा दोस्तों, सी हो जाएगा। विश्व पर्यावरण दिवस 2023 का थीम क्या है? तो इसका थीम पूछ रहा है तो प्लास्टिक प्रदूषण का समाधान। ऑप्शन नंबर दोस्तों हमारा बी सही उत्तर हो जाएगा। आगे प्रश्न है कि हाल ही में किस देश ने फतह नामक अपनी पहली स्वदेशी हाइपरसोनिक मिसाइल का जो है अनावरण किया है? तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी ईरान जो है इसका सही आंसर हो जाएगा, आप अच्छे से याद रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट हमारा एक डीआरडीओ ने ओडिशा के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप के माध्यम देखिए बोला है कि डीआरडीओ ने उड़ीसा के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप से द्वीप के माध्यम यानी द्वीप से मध्यम दूरी के बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि वन का सफल प्रशिक्षण किया है। यह किस प्रकार का मिसाइल है? तो दोस्तों ये आपको अगर देखने को मिलता है सतह से सतह, ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे डी सही हो जाएगा। हाल ही में भारत के प्रधानमंत्री मोदी नरेंद्र मोदी एवं किस देश के प्रधानमंत्री ने संयुक्त रूप से मोतिहारी यानी अमलेखगंज तेल पाइपलाइन के फेज टू का जो है शिलान्यास किया है? तो ये आपका हो जाएगा नेपाल, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। मध्य प्रदेश की पहली सोलर सिटी के रूप में किसे जो है विकसित किया जा रहा है? तो दोस्तों ये आपका हो जाएगा Sanchi, option number A. French Open 2023 में पुरुष एकल का खिताब जो है किसने जीता है? पुरुष एकल का खिताब तो ये आपका हो जाएगा नोवाक जोकोविच। नोट कीजिएगा, नोवाक जोकोविच जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे हमारा प्रश्न है कि London central London central banking द्वारा governor of the year award से किसे सम्मानित किया गया है? किसे सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया दोस्तों शक्तिकांत दास को, Shaktikanta Das, option number D. Miss World Organisation ने 2023 में होने वाले इकहत्तरवें मिस वर्ल्ड पेजेंट की मेजबानी के लिए जो है किस देश को चुना है? तो दोस्तों ये आपका हो जाएगा भारत को चुना है, ऑप्शन नंबर हमारा ए सही हो जाएगा। आप भी इसको अच्छे से याद रखेंगे, भूलेंगे नहीं। निम्नलिखित में से किस निम्नलिखित में से किस प्रेस को वर्ष 2021 के गांधी शांति पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा Gita press, Gita press option number B. किस राज्य सरकार ने नंद बाबा दुग्ध मिशन योजना जो है शुरू किया है? उत्तर क्या होगा दोस्तों? इसका उत्तर देखिए हमारा हो जाएगा उत्तर प्रदेश, यूपी। ठीक है, याद रखेंगे, भूलेंगे नहीं। ये देखिए हमारा मैथ्स का भी क्वेश्चन दिया गया है, तो आराम से आप क्या करेंगे कि ग्रुप में ज्वाइन होकर आराम से ये सब सेट लगाएंगे और डिस्कशन के साथ लगाएंगे। ठीक है, पूरा बेहतर तरीके से आपको डिस्कशन दिया गया है, तो वहाँ से आप ज्वाइन होकर एकदम पूरा अच्छे तरीके से लगा लेंगे। इसमें पूरा रीजनिंग और मैथ सभी दे दिया गया है एक साथ में, तो इसमें आपको डिस्कशन हम दिखा दे रहे हैं। ये सब देखिए आपको डिस्कशन दिया गया है, आराम से सेट लगाइए, डिस्कशन पढ़िए और अपना तैयारी बेहतर कीजिए। हमसे जुड़ेंगे तो कहीं ना कहीं आपको बेहतर और तैयारी हो जाएगा। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा है, आपने कितना स्कोर किया है कमेंट करके बताएंगे। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, आज के लिए इतना ही। जय हिंद।